Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में SSC CGL का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग कवर करने वाले हैं, Scientific Names. ये वो टॉपिक है जिस टॉपिक को देखकर आप लोगों को टेंशन हो जाता है कि पता नहीं क्या क्या होगा इसका आंसर, ठीक है। तो इस वीडियो को देखने के बाद अब आपको कोई टेंशन होने वाला नहीं है, क्योंकि प्रीवियस ईयर में पूछे गए सभी एनिमल्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल, बर्ड्स के साइंटिफिक नेम इस वीडियो में आपका कवर हो जाएगा। उसके बाद एक्सपेक्टेड भी जो है इसमें मैंने दे दिया आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों का रिवीजन हो जाए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, Canis lupus is commonly known as. तो कैनिस ल्यूपस जो है किसका साइंटिफिक नेम है? यहाँ पे राइट आंसर होगा ग्रे वोल्फ का। ओके, ग्रे वोल्फ का जो है साइंटिफिक नेम क्या है? तो कैनिस ल्यूपस, याद रहेगा सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैप्रा हिरकस। तो Capra hircus is commonly known as, तो किसका साइंटिफिक नेम है कैप्रा हिरकस? तो यहां आपको ध्यान देना है कि गोट का होगा ये साइंटिफिक नेम। गोट का साइंटिफिक नेम क्या है? तो कैप्रा हिरकस है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहां पर Bos taurus. Bos taurus is commonly known as, Bos taurus किसका है? तो राइट आंसर क्या होगा? काउ का साइंटिफिक नेम है Bos taurus. Okay, next question है Felis catus. Felis catus is commonly known as, तो किसका है साइंटिफिक नेम फेलिस कैटस? तो ये नाम से पता चल रहा होगा कैटस है, यानी कि सी ए टी कैट का हो जाएगा ये scientific name Felis catus. Next question है गैलस गैलस डोमेस्टिकस। तो गैलस गैलस डोमेस्टिकस किसका साइंटिफिक नेम है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहां होगा hen. Okay, Gallus gallus domesticus किसका साइंटिफिक नेम है? हेन का है। हेन क्या करती है, कैसे बोलती है? कुकुरु कू। तो कुकुरु कू दो बार आया कुकुरु कू, तो गैलस गैलस, ठीक है, हेन का हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका पासे डोमेस्टिकस। तो पासे डोमेस्टिकस किसका साइंटिफिक नेम है? तो आप अपने घर में भी देखते होंगे कि आपके पैसेज में जो है, बालकनी में जो है पक्षी आके बैठती है, स्पैरो आके बैठती है। तो यहाँ पर जब भी पैसर डोमेस्टिकस आए तो स्पैरो आप टिक कर देना, ठीक है। याद करने के लिए कोई भी ट्रिक लगा देते हैं, ठीक है, किसी को पसंद आएगा किसी को नहीं आएगा। तो पासर डोमेस्टिकस किसका हो जाएगा? स्पैरो का हो जाएगा। तो जब भी स्पैरो आपसे पूछे क्या होगा साइंटिफिक नेम, तो ध्यान आएगा स्पैरो कहाँ बैठता है आके, तो पैसेज में बैठता है, मतलब पासर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका Columbidae is commonly known as.
तो कोलम्बिडे किसका साइंटिफिक नेम है? क्या होगा राइट आंसर? ये होगा पिजन का राइट आंसर, यानी कि कबूतर का साइंटिफिक नेम क्या है? कोलम्बिडे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Malus pumila. Malus pumila is the botanical name of the dash tree. तो मालुस पुमिला जो है ये किसका साइंटिफिक नेम है? तो राइट आंसर क्या होगा? एप्पल होगा। एप्पल का साइंटिफिक नेम क्या है? मालुस पुमिला। नेक्स्ट है the scientific name of dash is Musa. तो मूसा जो है किसका साइंटिफिक नेम है? मूसा। मूसा जो है साइंटिफिक नेम है किसका? बनाना का है। ओके, तो मूसा जो है अगर घर में दिखे तो बनाना फेंक के मारना है मूसा को। ओके, केला फेंक के मारना है मूसा को। तो राइट आंसर यहाँ क्या आ जाएगा? बनाना होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the scientific name of dash Citrus x sinensis. किसका साइंटिफिक नेम है सिट्रस एक्स साइनेसिस? क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर? तो देखिए ऑरेंज होगा करेक्ट आंसर। ओके, ऑरेंज के का साइंटिफिक नेम क्या है? Citrus x sinensis. नेक्स्ट है आपका साइट्रुलस लैनेटस। साइट्रुलस लैनेटस का जो है क्या है साइंटिफिक नेम? किसका है साइंटिफिक नेम ये? साइट्रुलस लैनाटस का ये किसका है साइंटिफिक नेम? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वाटरमेलन का होगा यहां पर correct answer. Okay, watermelon will be your right. Next question पे चले हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है Bos mutus. Bos mutus is the scientific name for. Bos mutus का वैज्ञानिक नेम है क्या? किसका वैज्ञानिक नेम है बोस म्यूटस? तो वाइल्ड याक का है। वाइल्ड याक का साइंटिफिक नेम क्या है? Bos mutus. नेक्स्ट क्वेश्चन है पावो क्रिस्टेसिस। पावो क्रिस्टेटस ये किसका साइंटिफिक नेम है? पावो क्रिस्टेटस। ये है पी से होगा पीकॉक, पावो और पीकॉक होगा यहां पे राइट आंसर, मोर, पावो। नेक्स्ट है कौन सा? Psittacula eupatria. Psittacula eupatria is the scientific name for. नाम सब बड़ा डिफिकल्ट है, है ना। सिटाकुला यूपार्टिया किसका है साइंटिफिक नेम? तो ये होगा यहां पैरोट, ठीक है, पैरोट का नाम है ये सिटाकुला यूपार्टिया। नेक्स्ट है यूडाइनामिस स्कोलोपेसियस, ये किसका साइंटिफिक नेम है? यहां क्या होगा राइट आंसर? नाम सुना है क्या नहीं किया आप लोगों ने? यूडाइनामिस स्कोलोपेसियस किसका साइंटिफिक नेम है? तो कोयल का साइंटिफिक नेम है। ओके, कोयल का साइंटिफिक नेम है, राइट आंसर हो गया कोयल। मोलोपेस्ट कैफर, तो Molopestes caffer is the scientific name for, किसका है ये साइंटिफिक नेम? मोलोपेस्टियस, ये है आपका बुलबुल का, बुलबुल का है ये साइंटिफिक नेम मोलपेस्ट कैफर। नेक्स्ट है Panthera leo, Panthera leo is commonly known as, तो पैंथेरा लियो, ठीक है, क्या होगा यहां पे राइट आंसर? किसका है ये नेम? तो लायन का होगा यहां पे right answer, lion will be your right answer. Next question है आपका Solanum melongena, Solanum melongena is the scientific name for, यहां क्या होगा राइट आंसर? तो ये होगा ब्रिंजल का है ये scientific name, brinjal will be your right answer. Next question क्या है? अजादिराचा इंडिका, अजादिराचा इंडिका ये किसका साइंटिफिक नेम है? ये है नीम का साइंटिफिक नेम, नीम हो जाएगा राइट आंसर। ऐसे भी नीम खाने से बहुत सारा चीज जो है आपका दूर हो जाता है, उससे आपको आज़ादी मिल जाती है, मुक्ति मिल जाती है नीम खाने से। तो यहाँ देखिए आज़ाद, यहाँ है आज़ाद, तो ऐसे आप करेंगे जब आपके सामने आ जाए आज़ाद तो बस नीम आप समझ लेना। Allium cepa, Allium cepa is the scientific name for, Allium cepa किसका साइंटिफिक नेम है? एलियम सेपा। तो जब आपके सामने एलियन अगर आ जाएगा तो आप डर से क्या करेंगे? रोने लगेंगे, है कि नहीं? अगर एलियन अगर आपके सामने आ जाए तो आप डर से रोने ही लगेंगे। और आपको भी पता है कि ओनियन कट करने से आपकी आंखों में आंसू आ जाता है, तो ओनियन हो जाएगा इसका साइंटिफिक नेम। अगर अब आपके सामने आ जाए एलियम सेपा तो अब आप समझ जाएंगे भाई एलियम देखे हैं, रो दिए हैं, और प्याज काटने से आपके आंख में पानी आ गया, तो ओनियम, ओनियन हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्या है? मैंगीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा इंडिका जो है ये किसका साइंटिफिक नेम है?
ये होगा मैंगो का Scientific Name, ठीक है, मैंगो हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट है अनानस। अब अनानस से तो कोई दिक्कत होना नहीं चाहिए, आप सब जानते हैं कि पाइनएप्पल को अनानस ही कहते हैं, तो ये Scientific Name क्या हो जाएगा, पाइनएप्पल। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है आपका, सोलनम ट्यूबरोसम। सोलनम ट्यूबरोसम ये किसका है Scientific Name? यहां राइट आंसर क्या होने वाला है, यहां पे होगा राइट आंसर पोटैटो। पोटैटो जो है यहां पर राइट आंसर है। ओके, नेक्स्ट कौन सा है आपका, लाइकोपर्सियम। सोलनम लाइकोपर्सियम ये किसका है Scientific Name? लाइकोपर्सिकम किसका है Scientific Name? सोलनम लाइकोपर्सिकम ये है टोमेटो का Scientific Name, टोमेटो का है Scientific Name. नेक्स्ट कौन सा है आपका, Corvus corone. Corvus corone is the scientific name for, किसका है ये Scientific Name? अब देखिए सी आर ओ डब्ल्यू क्राउ, और यहाँ देखिए सी आर ओ, और यहाँ भी है, भी के बाद डब्ल्यू आता है, तो बस आपको यही याद रखना है, क्रो का है ये scientific name. Okay, Corvus, C O R V O U S, तो ये कोर्वस दिख जाए आपको तो सी ओ, यहाँ देखिए ऑप्शन में देगा क्राउ, तो बस आप समझ जाएंगे ये है इसका Scientific Name. तो मतलब बेसिकली जब आप PDF को डाउनलोड करेंगे ना, तो एक बार यहाँ से तो देख ही लिए हैं, PDF को डाउनलोड करने के बाद जो है अपना भी एक देसी ट्रिक आप लोग लगा लेना। और आप लोगों का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए यहाँ पे डाल दिए हैं, इसको आप लोग अच्छे से एक बार रिवीजन आप कर लेंगे PDF से। तो मेरे हिसाब से इस टॉपिक से अब आपका दो मार्क्स कहीं नहीं जाने वाला है। सारे प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी यहाँ पर हो गए हैं आपके, तो इसको अच्छे से आप कर लेना। कोई और टॉपिक है तो कमेंट करके आप बताना, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।